is नमस्कार वीवरस मैं हूं अमीश देव गन ऑर हम समय Ground Zero पे मौझूद है और मेरे साथ मौझूद है केंद्रे मंत्री हरदीब पुरी क्योंकि पुरा शासन प्रशासन भारति-जन्ता पाटी समय Ground Zero पे मौझूद है नर्फ मोधी को तीसरी बार प्रधान मंतरी बनाने के लिए और हम मौजूद हैं करतब व्यपत के उपर ये वो पत है जिसका नाम प्रधान मंतरी मोदी ने बदला लेकिन विपक्ष ने बहुत से सवाल उठाए ये वो पत है जिस पत पराकर नरेंद मोदी ने बीते दस सालों में इस देश में अमूल चूल परिवर्तन करा ऐसा भारतियंता पार्टी कहती है लेकिन कॉंग्रेस और इंडिया गड़ बंदन कहता है कि भारतियंता पार्टी हिंदू-मुसल्मान का दाव खेल रही है पोलरा और नई संसत भी दिख रही है और प्रधानमंती नरेंद मोदी के अगवाई में आपने भी यहां पर काम किया क्या कहना चाहते हैं देखें दोजार चौदा से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ आज से पचास वर्ष पहले अलमोस्ट फिफ्टी यहस टू देडे मैंने इसको राजपत कहते थे आज इसको कर्तव्यपत कहते हैं मैंने इंडियन फॉरें सर्विस जॉइन कीती पचास साल पहले और मैंने देखा कि 2004 से पहले क्या हुआ था और 2014 के बाद क्या हुआ है यह जो आप कर्तव्यपत शांदार देख रहे हैं नई पार्लिमेंट बिल्डिंग देख रहे हैं अभी नई सेंट्रल सेकेटेरियरेट की बिल्डिंग आएंगी एटसेटरा यह जो विकास का कार्य हुआ है सिर इस एरिया में नहीं देश भर में उसके आंकडे जो हैं दस साल के वो अगर आप देखा जाए तो पिछले 1947 से लेके मिला कर वो एक तरफ हैं और यह दुसरे इसलिए विपक्ष के पास सॉलिड अचीवमेंट्स और दिखाने के लिए नहीं है इसलिए वो जो भी हम करते हैं उस पे वो सवाल उठा लेते हैं और मंच तयार है मंच तयार है तो जोदार तालियों के साथ अबिनंदन करें मंतरी हर्दीब पुरी जी जींगे पथर स्वागत है जैसे मैंने पहले सवाल पूछा 190 सी ओं चुनाव पूरा ओगया है लेकिन यहां से स्थित्य क्या दिखती है क्यों कि विपक्ष कह रहा है कि पहला दौर बहुत कमजोर गया है भारति इंतर पार्टी का ऐसी प्रिसेप्शन बनाई जा रही है देखिए विपक्ष का कहना कि पहला फेज अच्छा गया या नहीं गया वो तो पता लगेगा जब नतीजे आएंगे चार जून को पर दो चीजे मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि जो हमारे विपक्ष की अलाइंस है इंडी अलाइंस जी आप इनका प्रोग्राम देखें तो आप ये सवाल पूछिए कि मान लीजे खुदा ना करे और चार जून को जो नतीजे आते हैं उन नतीजों में निकलता है कि कॉंग्रेस पार्टी और उनके जो सहोगी दल है इंडी अलाइंस हुआ आ जाते हैं तो वो क्या करना चाहेंगे दोजार चौबिस से लेके आगे बढ़कर अगले डेकेड्स में क्या करना चाहेंगे तो दो इशूज मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ 1969 में इन्होंने गरीबी हटाने का नारा लगाया था और यह जो गरीबी हटाओ स्लोगन था इसको अगर आइनलाइस करें तो क्या था मैं तो भूल गया था 1974 में मैंने आपको बताया है मैंने फॉरंग सर्विस जॉइन की जी इन्होंने 1963 1974 इस एरिया में compulsory deposit स्कीम लाये थे माली जी हमारे जो यंग आंट्रप्रेनोर्स हैं स्टूडन्स हैं इन में से कुछ कुछ फर्स टाइम वोटर्स हैं जो भी उनके पास अगर deposit है जो भी पैसा है उनने ने का 18% इसको पान साल के लिए fix deposit में रखिये लेकिन लेकिन एक सवाल मेरा यह है कि आपके पास कोई खटा-कट खटा-कट वाली scheme नहीं है जो महंगाई कम करते हैं पहले तो यह बताईए कि आप real world में रहते हैं या कि make believe world में रहते हैं हम लोग सब हाथ खड़ा करिए जब रहते हैं लेकिन खटा-कट खटा-कट महंगाई खतम करने की scheme है कोई बीजेबी के पास राहूल जी के पास है राहूल जी के को हो रहा है इंडिया में एक्सरे करवाएंगे एक्सरे में क्या करेंगे पता करेंगे कितनी संपत्ति हैं लोगों के बाद और फिर कुछ करांतिकारी कदम उठाएंगे कि अगर आपके पास वैलता उसको रीडिस्रिब्यूट कर देंगे पहली बात देखिए एक इन्हेरिटन्स टैक्स नाम की चीज़ है जी विरासर टैक्स हाँ वो पहले भी था जब इंदरा जी गुजर गई तो राजीव दी को उनके बच्चों को उनके ग्रैंचिल्डन को इंदरा जी को एक लाग 73,000 डॉलर के करीब मिलना था क्यूंकि वो नहीं चाहते थे कि वो इन्हेरिटन्स टैक्स लगा हुआ था वो पे करना पड़े तो उन्होंने इन्हेरिटन्स टैक्स को ही कर दिया तो यह एक ऐसा आउ अब चर्चा यह है कि वाइनाड का चुनाप संपन हो गया अब राहुल गांधी अमेठी जाएंगे और स्मृति हिरानी को हराएंगे और वहां से फिर इसी संसद में आएंगे और प्रधानमंत्री बन जाएंगे ऐसा कॉंग्रेस के लिए पहले तो जहां तक मुझे याद ह राहुल गांधी जी अभी तो सुनिया जी और यहां से भी सस्पेंडेड है तो यहां आने के लिए उनको या वाइनाड या कई और से अगर एलेक्शन लड़ना चाहिए वहां से जीतना पड़ेगा जहां तक मुझे लग रहा है वाइनाड में कॉंग्रेस और लेफ्ट भी लड़ रही है CPI की एनी राजा लड़ रही है तो मुझे लगता वो सीट में बीजेपी के पास जाएगी और अगर स्मृती जी के खिलाब लड़ेंगे तो वहां तो उनका डिपॉजट भी फॉरफीट होगा लेकिन एक सवाल है कि अगर सब कुछ इतना अच्छा जा रहा है तो फिर 2006 का डॉक्टर मनमोन सिंग का बयान उठाने की क्या जूरत थी जिसमें प्रधान मंतरी ने कोट करा डॉक्टर मनमोन सिंग को और का कि मनमोन सिंग ने बोला था कि संसादनों पर जो पहला राइट है वो एक खास कम्यूनिटी का है जो प्रधान मंतरी मोदी ने बात बोली जेपी नड्डा ने भी आज 2009 के वीडियो को डॉक्टर मनमोन सिंग के कोट किया क्या आपको लगता है और क्या आपको लगता है जो बीजेपी आरोप लगा रही है अगर कॉंग्रेस शासन में आएग यह तो मेरे हिसाब से तो इंपॉसिबिलिटी है इनके पिछले बारी कोई 40 42 सीटें थी फिफ्टी टू थी सार इससार 40 42 यह आएंगी तो इसलिए मैं यह आपको यह कह रहा हूं कि यह हम ऐसी बात नहीं करें पहले हमने यह मुद्दा नहीं उठाया मैं आपको यह बताना चाहता हूं हमने बात इसलिए की क्योंकि हमारे जो युवा नेता है लोकप्रिय राहूल गांदी जी इन्हों ने मुद्दे अठाये उससे यह मुद्दे उठे युवा मानते हैं आप अभी युवा की परिभाशा क्या है अब मैं मेरी 72 साल उमर मैं भी अपने आपको मानमौन चोह रहे हैं जी नहीं मैं आपको बताना चाहता हूं डॉक्टर मनमोन सिंग ने क्या कहा था और कब कहा था और एक बार नहीं कई बार कहा था उन्होंने यह कहाता और इन्होंने कभी नी निक्या और उसके बाद इन में से कई लोगों ने कहा कि जो ओबी सीज को कंसेशन या रेजरवेशन जो भी आप कहें वो वहां से लेके उस पर्टिक्लर कम्यूनिटी में देने चाहिए मैं उस चीज के साथ लड़नी रहा वो तो उन्हेंने कहा था उसमें भी हमें ग्यान था इसके बारे आज उसकी क्या implication है आज उसकी implication यह है कि जब राहुल जी ने यह statement की जी कि मैं x-ray करवाऊंगा खटा खट गरीबी कम करूँगा तो उस गरीबी कम करने के context में उन्होंने का है कि अगर आपके पास से पंद्रह सो रुपए है तो मैं बांट दूँगा दस लोगों के बीच में तो यह हुआ है और उसमें first right वो किसी minority community के देंगे एक सवाल खड़ा हो रहा है प्रधानमंत्री की election commission में शिकायद भी हुई है notice भी हुआ है एक विपक्ष की और से यह बात है और यह बात यह कि हिंदू-musulman करने का चुनाव को प्रयास है पोलराइज करने का प्रयास है देखिए हमारी तरफ से कोई polarization करने का प्रयास है और यह हम कर रहे हैं करते यह खुद हैं जब हम उनका point out करते हैं उनकी fault line में कि आपने यह कहा उस समय यह आकर कहते हैं यह तो polarize कर रहे हैं लेकिन एक का प्रशन हो और है EVM को लेकर बड़े सारे सवाल उठते हैं आज सुप्रीम कोट ने मिल गया देखिए क्या करते हैं अच् क्योंकि जब भी Congress Party किसी राज्य में चुनाव जीतती है आप देखें EVM कब इंट्रड्यूस होएं कभी वो EVM के बारे बात नहीं करती बर जब भी वो चुनाव हारती है तो वो कहते हैं कि EVM faulty है ना EVM can either be faulty और it can be right पर यह नहीं it cannot be dependent on कि Congress Party जीती तो EVM ठीक हो गया देख it out of court जी मैं कुछ audience के questions ले लेता हूँ audience के लोग आप यहीं खड़े रहिए audience के कुछ सवाल लेता हूँ कौन सवाल पूचे जाता सर से अपना सवाल पूचे जी-जी-जी-जी क्या सवाल है आपका पूचे पी चुनाओं से पहले बोल रही थी अपकर बार चार सो बार लेकिन जब पहला चरण का चुनाओं हो गया उसके बाद बीजेपी के तरफ से ऐसी रेली ऐसी कोई बयान नहीं आए तो क्या बीजेपी घबरा गई है पहले चरण और के सवाल आपका मेरे सवाल है कि सब्सक्राइब बीजेपी क्या था कि बीजेपी के फर्स्ट राउंड के अंदर क्या है क्या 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 बीजेपी की सीटे कम आ रही है नहीं नहीं कम नहीं आ रही है मैं आपको थोड़ा सा इसका एक्स्परनेशन दे दूँ जी पिछले चुनाव में 2019 के चुनाव में हमारे 303 सीट थी अगर उसमें 10% हमारी जाड़ा आती है तो 330 होडाती है बंदरा परसंट जा काईए 350 अगर आपको 380 अब जैसे मैं मेरी डॉटर्टर कहती है कि जब मैं अपने आपको कहता हूं कि मैं इतने साल का हूं तो कहते हैं आप आदा चार मीने रह ले तो आप साल आगे कर लेते हो तो अधर आएंगी 300 बोल 400 रहे हैं नहीं नहीं मैं देखे देखे जब चुन है और आज सेकंड राउंड के बाद मुझे लगता है उसी फिगर पे जा रहे हैं पर वो चार सो होगा या तीन सो होगा वो तो नतीजे बताएंगे लेकिन एक सवाल और आया कि बीजेपी के पास ऐसी कौन सी वाशिंग मशीन है जो खटाखट साफाई करके देती है ऐसा है ऐसी कुछ है तो बताइए यह लोग सवाल करें उसका नहीं आपने तो अभी आपको दो वाशिंग की जरूरत ही नहीं है आप तो बिल्कुल साफ दूद के धुले हो अभी तो आप पुलिटिकल लाइफ में आ रहे हो होता क्या है कि हमारे आप कोई प्रॉब्लम नहीं आज आप एक पार्टी में आप दूसरी सब्सक्राइब करती है उसमें तीन परसंट पुलिटिकल है आप मेरे को यह बताए कौन सा आदमी कौन सा पुलिटिकल वरकर किसी और पार्टी से आया हमारे बीच और उसकी वाइट वाशिंग हो गई है ऐसा नहीं होता है अगर केसे हैं तो केसे चलेंगे लिकिन यह अजी स्पेन में रहके यह क्या सवाल है और कोई राउल गांदी जी ने सोनिया गांदी जी क्या जानके इटली से आई इंडिया का देश बनाने के लिए क्या सवाल है जीए अजीत चवान अजीत पवार जो भी है यह पुलिटिकल परस्नालिटीज है अगर यह आए हमारी तरफ तो जिसने भी निर्ना लिया वह सोच समझ के लिया होगा जी जी विकुल आखरी आखरी राउंड है पंजाब की मैं बात करना चाहूंगा आपसे अकालियों के साथ आपका समझोता नहीं हुआ बात बंते-बंते रह गई या खेल कुछ और है आपको आपको क्या तो कि भग आपको पता है मैं आपका ड्मार हो जी पर आपकी प्रश्चन में मुझे लगा कि थोड़ी आपको पंजाबी जैना अफसोस है कि नहीं हो एक नोगता हूं मैं तो इक भाच्वा का कार्या करता हूं हो इस समय मैं मंत्राले में मंत्री मंदल में शामिल हूँ देखिया ऐसा है एक सो सत्रा की assembly है वहाँ पे हमें अकाली 23 seat से ज़ादा लड़ने ही नहीं देते थे वहाँ पे 13 parliamentary constituency हैं लोकसवा की हम सिर्व हमें 3 लड़ने देते थे हम उस गठबंदन में junior partner थे और किसी भी गठबंदन में जो junior partner होता है वो घाटे में रहता हो उसके लिए घाटे का सौधा होता है इसलिए मुझे बड़ी खुशी है इस बार क्या होगा पिछली बारी हम दो लोकसवा सीट थे इस बारी कम से कम तीन गुना आएंगे और दूसरे अकालियों ने जो काम किया रेती की डखेती नशे की डखेती और किसम का corruption मैं लोगों का नाम नहीं लेना चाहता हूँ उनके साथ गठबंदन में रहने के कारण हमारी भी चभी खराब हुई इसलिए था मुरी बड़ी अर्विंद केजरिवाल के आप लोग पीछे के पड़े हैं उन्हें मीठा भी नहीं खाने देते जेल और भीजवा दिया है यह अन्याय नहीं आपको लगता है जेल हमें भीजवाना होता तो दूसरी बात होती एक अर्विंद केजरिवाल जी राम लीला मैदान में दोजार तेरह में एक बड़ी अन्ना हजारे जी के बड़ी प्रोटेस्ट मूवमेंट में भाग लिया उन्हें जी जी करप्शन के खिलाफ और जब उन्होंने उस समय काता हम शराब के खिलाफ हैं हम राजनीतिक के खिलाफ हैं हम कोई राजनीतिक दल नहीं बनाएंगे फिर क्या किया और जो जिसके खिल आल में एक टीचर स्कैम हुआ, चौबिस हजार टीचर जो इलीगली भरती हुए, वहाँ पर किसी ने कहा था तो कोट ने गया, कोट ने कहा कि इसकी जांच की जाए, जी, तब एडी आए, यहाँ पर नो बार एडी ने बुलाया उनको, समंज किया, पर केजली वाल जी ने कहा जो जज्जमन्ट दी है, मैं चाहूंगा, आप लोग सब उसको पढ़ें, उन्होंने कहा केजरी वाल इंडिविजुली एस चीफ मिनिस्टर, और केजरी वाल आम आदमी पार्टी कन्वीनर, इन्होंने खुद घूज मांगी है, आपके वन लाइनर बड़े फेमस होते हैं, तो हमने एक सोचा, आपके साथ रैपिट फायर राउंडी कर लें, और हम आपके साथ चार नेताओं के नाम लेंगे, और मुझे उमीद है कि आप एक एक लाइन में, एक चब में उसका जवाब देंगे, जी, नेता के बारे में एक एक लाइन बोलनी होगी, और आप बोलें इंका गांधी वाडरा, could have been launched, but was not launched, ओके, अब थीसरा नाम है मेरे पास, सुखबीर सिंग बादल, कुछ तो बोलना पाएगा भई, इस पे ऐसा तो नहीं चलेगा, और पंजाबी में बोलना पड़ेगा, आपकी चुपी बहुत कुछ बता रही है, बस वही मेरा रिस्पॉंस है, जी, चलिए, आप उसमें और इस युवा पीडी के साथ आपने साथ आपने इंट्राक्ट किया, और इनके सवालों के भी जवाब देने का प्रयास करा, थैंक्यू सो मच और आल दे बेस्ट आपको चुनावों के लिए, जो भी बेहतर हो वो जीत करा है, मैं सिरफ एक चीज कहना चाहूंगा, जो मान संकल्प है, जो सुवाब यादर चुनावा, जो भी बारत, बच्वाब बस्ट दाएक लगे आपने साथ आप एको ब्लाचोंगा, जाल आपने मैंने भी जाम मेंदेदेने संकल्प है, जो रहत आपको धूसे है कि क मैंसे आपको देखूने के मैंने टापको देख और काते म झाल झाल